इंसान कुदरत की सबसे खास कृति है और वो हमेशा अपनी कल्पना को, यानी जो वो सोच सकता है, जो सपना देख सकता है, उसको अपनी शक्ति से आगे तक लेकर जा सकता है। तो आप वो हर काम कर सकते हैं जो आप कर सकते हैं अगर आपके अंदर उतना क्षमता है और आप अपने क्षमता के बलबूते उसके अनुसार अगर उतना एफर्ट देते हैं तब। यानी अगर आपके अंदर टैलेंट है लेकिन अगर आप मेहनत करोगे ही नहीं तो आपका कोई भी काम नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपने टैलेंट का सही प्रयोग करेंगे तो आप हर एक चीज कर सकते हैं जो आप सोच सकते हैं। ठीक है, क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा आज के क्लास का टाइमिंग आप देख लें ताकि आपका एक भी जो क्लास है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। और जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपको मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का ऑनलाइन जो सेट है, प्रैक्टिस सेट या मॉक टेस्ट, आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप एप्लीकेशन के ऊपर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में दे सकते हैं। एप्लीकेशन हमारा आपको गूगल के प्ले स्टोर पर मिल जाएगा success key98 के नाम से। और एक बात, अगर वहां से आप तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आने वाले एक साल तक हर एग्जाम का, बैंक का एग्जाम हो, रेलवे का हो, एसएससी का हो, आने वाले एक साल तक हर एग्जाम का सेट आपको दिया जाएगा और कम से कम एक एग्जाम का बीस बीस सेट दिया जाएगा। ठीक है, और इस क्लास का पूरा का पूरा PDF हमारे, अ, वेबसाइट success key98 dot in पर आप जाकर जा, जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। और आज कवर करने वाले हैं 6 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। पहला प्रश्न है, ब्रुसेल्स यानी बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में आयुर्वेद रत्न पुरस्कार जो है वह किसने जीता है? और ये जीतने वाले व्यक्ति का नाम है डॉक्टर प्रताप चौहान, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, तिरुवनंतपुरम में आयोजित नेशनल शूटिंग ट्रायल में कौन विजेता बनकर उभरा है? आपको बताना है जो केरला की राजधानी तिरुवनंतपुरम में जो शूटिंग प्रतियोगिता चल रही थी वहां पर नेशनल शूटिंग में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो आपको मैं बता दूं आंसर क्या है आपका, आयोन, आयोनिका पॉल, ऑप्शन नंबर डी, इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल में जीता है। और आपका विजय वीर सिंधु, विजय वीर सिद्धू जो है ये 25 मीटर एयर राइफल में इन्होंने खिताब जीता है। तो ऑप्शन नंबर डी, इन दोनों ने जो है वह खिताब जीता है नेशनल शूटिंग में जो आपका तिरुवनंतपुरम में हो रहा था। अयोनिका पॉल जो है इन्होंने 10 मीटर एयर राइफल की प्रतियोगिता में और ये विजयवीर सिद्धू तो ये 25 मीटर एयर राइफल के प्रतियोगिता में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, तुषार कांजीलाल जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे यह आपको बताना है। तो आपको मैं बता दूं, तुषार कांजीलाल जो है वह एक सोशल वर्कर यानी सामाजिक कार्यकर्ता थे और ये बहुत आप नाम जानते भी होंगे, बहुत फेमस पर्सन भी हैं। इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दे रहा हूं कि इन्होंने क्या किया था। इनके अच्छे कामों में से एक काम मैं आपको इनके बारे में बता दे रहा हूं। सुंदरबन है ना, सुंदरबन में जो एक गांव है, जो ग्रामीण इलाका है, जो बहुत पिछड़ा हुआ गांव है, उस गांव में ना शिक्षा को यानी शिक्षा को यह बहुत आगे तक लेकर गए थे। वहां बहुत सारे बच्चों को शिक्षा के लिए प्रेरित किए थे कि पढ़ना चाहिए, बहुत काम किए थे वहां पर वो शिक्षा के लिए। जहां पर सुंदरबन का एक गांव था जो बहुत पिछड़ा गांव था, ठीक है, तो इनको सोशल वर्कर यानी सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में भी हम लोग जानते हैं तुषार कांजीलाल को, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आईसीसी द्वारा मुख्य वाणिज्यिक अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आईसीसी के द्वारा चीफ कॉमर्शियल ऑफिसर के रूप में जिसे नियुक्त किया गया है उनका नाम है अनुराग दहिया, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस संस्थान ने चीन से उपन्यास आहा कोरोना वायरस के प्रकोप के बाद अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है? तो आप सभी को पता है, सभी जान गए होंगे कोरोना वायरस के बारे में, जो बहुत खतरनाक वायरस पूरे चीन में फैल चुका है और आहिस्ता आहिस्ता भारत में भी एंटर कर गया है। कुछ जगह केस पाए भी गए हैं और इसको आपातकाल घोषित किया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और इसका मुख्यालय कहां पर है, हेडक्वार्टर डब्ल्यू एच ओ का, तो वो है आपका जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और डब्ल्यू एच ओ के हेड कौन है, तो टेड्रोस एडोनोम जो है वो आपके डब्ल्यू एच ओ के हेड है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, आईबीएम के सीईओ किसे बना दिया गया है? तो आईबीएम के जो सीईओ बनाए गए हैं उनका नाम क्या है, अरविंद कृष्णा, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के अनुसार भारत द्वारा निर्यात वस्तु है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। Which among the following is the top export item by India as per the economic survey 2020? और वो वस्तु कौन सा है आपका? पेट्रोलियम प्रोडक्ट, ऑप्शन नंबर आपका डी, यानी पेट्रोलियम उत्पाद। ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे 2020 के अनुसार। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने एक किताब है, किताब का नाम है आपका कलकत्ता नाइट। ठीक है, इस किताब के लेखक कौन है? पहले आप इस किताब के बारे में जान लो। ये किताब अभी हाल फिलहाल के दिन में बहुत चर्चा में है। इसके बारे में इसके जो राइटर है वो है आपके Rajat Chaudhary, option number D. लेकिन एक बात और आप अच्छे से सुन लेना इस किताब के बारे में। इस किताब को एक और अगर किताब जो है ये अगर ओरिजिनली बात करें, इस किताब जो है ये पहली बार प्रकाशित किया गया था 1923 में, और इस किताब का असली नाम था रातेर कोलकाता। ठीक है, और ये किताब सही मायने में लिखा गया था हमिंद, हमेंदर कुमार रॉय के द्वारा, सही में। और उस किताब का नाम क्या था आपका? रातेर कोलकाता, जो बंगला में लिखा गया था। लेकिन इस किताब को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है और नाम दिया गया है कलकत्ता नाइट्स। और इंग्लिश में इन्होंने, इंग्लिश में किसने लिखा है? तो इंग्लिश में लिखा है आपके रजत चौधरी ने, ऑप्शन नंबर आपका डी। आई थिंक अब आपका क्वेश्चन का जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस शहर को यातायात प्रबंध में सबसे खराब दर्जा दिया गया है? Worst in the traffic management, और वो शहर है आपका बेंगलुरु। और बेंगलुरु किसका राजधानी है? कर्नाटका का। कर्नाटका के सीएम कौन है? बी एस येदियुरप्पा। राज्यपाल वजुभाई वाला। और कर्नाटका का राजधानी सभी को पता है बेंगलुरु। और एक बात मैं आप सभी को बताऊंगा इस क्वेश्चन में ही, यहां पर बोला है सबसे खराब दर्जा किसे दिया गया है यातायात प्रबंध में। ठीक है, वो तो हो गया आपका बेंगलुरु, लेकिन सबसे बीजी, सबसे बीजी ट्रैफिक कौन सा है? तो वहां पर आंसर हो जाएगा आपका मुंबई, बिजी के मामले में। ठीक है, लेकिन यहां पर बोला है सबसे खराब, तो उसमें आपका कौन सा है? बेंगलुरु है। तो दोनों क्वेश्चन को अलग अलग है, मिलाइएगा मत। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, अंतरराष्ट्रीय बाजारों में निर्यात के लिए पहली केले कंटेनर ट्रेन को आंध्र प्रदेश से किस पोर्ट पर भेजा गया है, ये आपको बताना है। एक रेलवे के द्वारा एक ट्रेन लॉन्च किया गया है, केले कंटेनर ट्रेन लॉन्च किया गया है, जिसको नाम दिया गया है fruits train, F R U I T S, fruits train, यानी फल ट्रेन नाम दिया गया है रेलवे के तरफ से। और ये ट्रेन को जो है वह आंध्र प्रदेश से किस पोर्ट पर भेजा गया है, तो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट पर जो मुंबई में पड़ता है वहां पर भेजा गया है। ठीक है, सभी को आई थिंक ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। ट्रेन का नाम क्या दिया गया है, तो फ्रूट्स ट्रेन। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू एयरपोर्ट पर भेजा गया है आंध्र प्रदेश से। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 2019 और 20 के लिए पेन गौरी लंकेश पुरस्कार किसे दिया गया है? आप सभी को पता है गौरी लंकेश जो थी वो एक जर्नलिस्ट थी, पत्रकार थी, और ये पेन गौरी लंकेश पुरस्कार किसने जीता है 2019 और 20 का? उनका नाम है Yusuf Jamil, option number D, और ये भी एक पत्रकार ही है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, भारत की पड़ोस पहले नीति क्षेत्रीय धारणा पर बारहवां दक्षिण एशिया सम्मेलन जो है वो कहां पर आयोजित किया जाएगा? और ये किया जाएगा आपका नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत और बांग्लादेश के बीच जो एक अभ्यास है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है आपका संप्रीति। ठीक है, ये याद रखना अभ्यास का नाम, ये काफी इंपॉर्टेंट है। ये अभ्यास जो है वो किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? और ये किया जाएगा आपका मेघालय में, ऑप्शन नंबर डी। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकलकर आ रहा है कि मेघालय का मुख्यमंत्री कौन है, वहां के राज्यपाल कौन है और वहां का राजधानी क्या है, ये आपको कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न थे। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 6 फरवरी का। इसका पूरा PDF आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर हमारे टेलीग्राम पर भी शेयर कर दिया गया है, वहां से आप सभी जाकर डाउनलोड कर लेना। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ख्याल रखिएगा और साथ साथ एक बार क्लास के टाइमिंग पर भी आप नजर डालिएगा। ठीक है, चलिए।